Hello, applicants! अभी तक हमने बात कर ली थी Paper 1 के Unit 1, Unit 2 और Unit 3 में हम चल रहे थे और हमने बात कर ली थी Socialology वारे section की अब हम quickly wrap up करेंगे Unit 3 का जो सब Units जिसमें हम बात करते है Management की तो Management में जब पहला Question है, वह है निरदेशन की एक तका सिदनान्थ क्या है यह unity of direction क्या है, fundamentally देखें तो इसमें सिर्फ यही बात है कि एक आदमी को सिर्फ एक ही senior से वो मिलना चाहिए instruction, एक ज़्याद से instruction नहीं मिलना चाहिए, तो बस यह उसे से related है, देखें मैंने यहां इसको diagram के साथ में रूपित करने की कोशिश की है, so that one person gets instructions only from one senior, so यह से related, इसक इसके पूछा गया है, तो इसकी यह definition यहां दिखी हुई है, और इसके features लिख दी है, क्यों कि दो नुम्बर का सवाल था, space खूब सारा था, तो सिर्फ क्या समझते हैं से बात पढ़नेगी नहीं, वो तो definition बहुत चोटी से थी, इसके features पताऊगे तो ज़्याद अच्छे स कैसे है, ठीक है, तो जब आपके पास space हो और आपकी definition बहुत चोटी हो, तो आपको उसके लिए उसके features include कर दिने चाहिए, इसके कुछ features हैं, कि it exists within the formal setup, फिर यह authority exists, और अधिकारिता exists करती है, on the basis of personal quality आदमी के खुद की गुनों पर based, यह बहुत flexible होता है, और इसमें कोई set behavior होता नहीं क्योंकि informal organization है, informal का मतलब, आपने लिखा हो कई जगे unions बन जाती है, कई manufacturing units में, वो एक best example है, informal organization का, कई जगे जाती waste भी organizations बन जाती है, कई कई organizations में, वो भी informal organization का example है, आगे चलते हैं, संधारनिय विपनन विचार को, यानि sustainable marketing in brief, अब देखो, marketing का मतलब होता है, sustainable products के बारे में, दुनिया को बताना हो, sustainable का मतलब क्या होगा, sustainable का मतलब, आप इस प्रकार से बताइए, कि वो काफी लंबे समय तक चले, या फिर आपके natural products हो, environment friendly products हो, तो उस ही से रेक्टिट है, sustainable marketing is the promotion of environmental and socially responsible products, समझ गया बात, मतलब, आपको connect करना पड़ेगा, ये definition किसी भ sustainable word आता है, तो हमें environment से connect जरू करना पड़ेगा, तो इसका मतलब है, environmental and social responsible products को market करने का मतलब होगा ये, और फिर उसके बारे में, कौन-कौन से products आएंगे, या कौन-कौन से इनकी values होगी, किस प्रकार के इनके types दिये वे हैं, ये सवाल दुबारा पुछा नहीं जाएगा, इसको detail में ये पढ़नी जरूत नहीं, क्या-क्या लिखना है, ये पढ़नी जरूत है कि इसको approach कैसे किया जाए, अगला question है, commercial paper is an instrument for short-term finance, होता क्या है ये, तो इसके बारे में इसकी definition यहाँ है, कि commercial paper is a short-term debt instrument, यानि उधार लेने का एक instrument है, और ये इसकी features है, space available था, features अगला question है, संचार में अर्थ पूर्ण बाधा हो, semantic barriers के बारे में बताईए, semantic barriers, कहना कुछ और चाहरे थे, समझ कुछ और लिया जाए, so it is the misunderstanding, कहना कुछ और चाहरे थे, समझ कुछ और लिया जाए, क्यों, क्योंकि आपने grammar की error कर दी, and interpretation of meaning which restrict effective communication, यानि, effective को मतलब अच्छ परियाप्त, whatever, effective communication, effective संचार के मध्य में वो रुकावट पैदा करता है, किस प्रकार से, जब हम misunderstanding हो जाए, हम गलत तरीके से interpret कर लें, कहा कुछ और समझा कुछ और, इसके reason क्या होते हैं, इसके reasons में होता है, सबसे पहरे तो ये, कि जैसे आपने देखा वागा कि उत्तर भा पहरे तो जैसे एम बोलना हो, हम बोलते हैं, नौर्थ इंडिया में बोलते हैं, एम, साउच इंडिया में बोलते हैं, यम, येस बोलेंगे वो, और हम बोलेंगे येस, बहुत सारे शब्दों में difference आता है, तो जब डायलेक्टर डिफरेंस हो, यानि प्रनिशिशनल डिफर जाते हैं, क्योंकि contextual meaning बहुत important होता है भाशा के अंदर, फिर spelling के errors हो, अर्थ का अर्थ हो जाता है, body language आप कैसी हो, जो कि सामने वाला कुछ और मीनिंग निकाल रहा हो, तो ये सब क्या हैं, semantic barrier के examples हैं, इसमें next section है, जिसमें 5 cross 2, यानि 5 number के 2 सवाल पूछे जाएंगे, तो बहुत सिधा साधनन है, सवाल है, जिसमें कहा है, अभी फ्रेश्रेण के द्वी कारक सिद्धान को बताएंगे, यानि 2 factor theory of motivation को बताना है, या Heisenberg की 2 factor motivation theory, जिसमें motivational factors और hygiene factors है, यानि ये तो आपको कम से कम maintain करने ही होंगे, और ये motivation factor दोगे तो सागे बढ़े हैं, लोग लिखने हैं, तो यदि आप इस तरीके से लिखोगे, तो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, कि आपने पेज को दो बागों बाट दिया, hygiene factor ये, और motivating factor ये, इसका जो alternating mechanism होगे, इसमें लोग यहां ये लिखेंगे, और hygiene factors को यहां लेकर के आएंगे, जिससे मुझ रखता ये, it is something to be skipped, क्योंकि ये आ गया है, अगला question जो है, it is related to, समपदा को अधिक्तम करने की अधारना, अब ये देखिए, concept of wealth maximization, इसी नाम से सल्लेबुस में bullet है, ऐसा लिखा हुआ है, the concept of wealth maximization, तो यानि, आपको किसी पे concept को बहुत डीटेल में नहीं पढ़ना है, फौरी तो पर पर पढ़ लीजे, तो भी आपका, मतलब काम बन जाएगा, कुछ लोग पूछना है, कितने डीटेल में पढ़ने आरेस के सल्लेबुस को, तो मैं उसी की साब से आंसर देरी हूँ, कि आप पहले प्रशन देखिए, प्रशन पूछे कैसे गई, so it is the concept of increasing the value of business hold, यानि किस भी website की संपत्ती को पढ़ाना है, संपत्ती कैसे बढ़ेगी, जब आप सारे stakeholders जो है न, उनके धन को बढ़ाएंगे, उनके interest को यहानवे रखेंगे, तो यह देखिए, कि यदि आप financial decision इस प्रकार से लेते हैं, कि risk और returns को evaluate करो, और low investment के decision, liquidity के decision, financing के decision, और dividend के decision, तो आपका पैसा बढ़ जाएगा, it is called wealth maximization, अब आगे चलते हैं, अगला question है, define efficiency audit, यह auditing and उसका content start हो गया है, जिसमें हम कहते हैं कि efficiency, कोई चीज़ efficient कव होती है, जब हम कहते हैं, कम समय या कम लागत, कम समय या कम लागत में, हमेरे पास में अधिक output आए, तो उसको कहते हैं, चीज़ efficient है, तो हम क्या कहेंगे, और it is also known as performance या profitability audit, it is a systematic examination of efforts of accomplishment goals efficiently and effectively, efficiently और effectively जिसके लिए बनाएगा हो काम हो भी रहा है कि नहीं हो पा रहा है, in order to determine the adherence to policies, कि हमने जिस policy को जाह में रखते वे कोई भी काम किया, वो क्या ठीक हुआ, और उसके क्या stated objective or requirements objective, यानि कि नुदेशों की पूरती के लिए हमने काम शुरू किया कि उसको पूर कर पा रहा है, it is focused by second ARC, अब ये देखे, यहां आ गई है आपकी public administration, public administration में हम second ARC बढ़ते हैं, लेकिन उसको यहां correct करना है आपको, आगी बात करते हैं, अकला question है, वित्य विवरन पत्रों के विशलेशन के संदर्ब में, अनुपात विशलेशन क्या है, अनुपात विशलेशन रेशियो अनलिसिस क्या है, रेशियो अनलिसिस की definition तो यहां लिख दी है, कि रेशियो अनलिसिस is a tool used to determine the financial health, यानि वित्य स्व स्वास्ते की जानकरी देने के लिए टूल है, अब यहां बॉक्स बनाए है, because I want to emphasize कि यह दो शब्द सब से ज्यादा महतोपूर्ण है इस पूरे content के अंदर, और उसकी operational efficiency, अब इसमें important ratio है कौन-कौन से, तो यह liquidity ratio, solvency ratio, turnover ratio, profitability ratio, earning ratio, यह 5 ratio की नाम लिख दिये हैं, क्योंकि यह budget नहीं है, I repeat, यह budget नहीं है, यह budgeting है, और जब भी आप answer लिखें, यदि budget पूछा जाएगा, या budgeting पूछी जाए, quality वाले section में, तब तो लिखना चाहिए आपको सम्विधान का article, लेकिन यहां, context सोचे, आप किस section में उत्तर लिख रहे हो, आप उत्तर लिख रहे हो, section management वाले, accounting वाले section में लिख रहे हो, तो यहां आपको सम्विधान का article न लिख करके, true definition of budgeting देनिये, कि budgeting का मतलब यह है, कि आगे आने वाले एक साल के लिए, हमारे पास पैसा कहां से आएगा, और कहां जाएगा, ठीक है, so from spelling, looking into business at an estimated incomes and expenditure over a period of time in future, इसके कुछ types दिये वहे हैं, social audit, साधरान layman की भाशा में बॉलू, तो यह होगा, कि सरकार की दरफ से बहुत सारा पैसा, बहुत सारे schemes के लिए आता है, क्या grassroots level पे वो implement हो पाई कि नहीं हो पाई, यह कौन बताएगा, यह जनता जनारदन बताएगी साब, जब जनता यह बताएगा, कि पैसा जिस काम के बनी पहुँचेगी, पहुचेगी, पहुचेगी, नहीं पहुचेगी, सामदाई विकास के दरबने के लिए पैसा आया की नहीं आया, जिस दिन इस प्रकार की ओटिंटिंग होने लग जाएगी, जब जनता बोलेगी उसको बोलते है, social auditing, तो यह क्या है, social auditing is a way of measuring, understanding and reporting and ultimately इंप्रूविंग किसको एन ओगनाज़ेशन और सोशल और एथिकल परफॉर्फॉर्मेंस एथिकल इसलिए जिस काम के लिए पैसा है उसमें लगा कि नहीं सोशल इसलिए कि सोसाइटी को धहन रखते वे काम करना है अब गौर्मेंट नहीं क्या किया गौर्मेंट यूजे अब इसलिए तो और इन फेक्ट उनकी अकांटिबिलेटी भी बढ़ती है तो यह सब इससे रिलेटेट कटेंट है जिनको आप लेटर पढ़ भी सकते हो मैं पीडिया आपके साँ शेयर भी कर लोगे इसी कंटेक्स्ट में नेक्स्ट क्वेशन है कोश प्रवाह यानि फंड का फ्लोव अनालेटी मीक क्या है फंड का फ्लोव कर भी पैसा कहां आया और कहां गया पैसे का डाइवर्जिं की ज civी में हुआ वह फंड-फ्लोव अन् rust कuli तो उसका it analysis a company's balance sheet of 2-yard to validate the movement of funds नो से क्या है दो साल मुन्मेंट यार दकलो बैलन्यशीट की लिए लिए चेक करना किस प्रकार से फंड कहा गया, इसके benefits क्या हैं, इसके benefits हैं, it helps to analyze financial positions, it helps to form the realistic dividend policy, proper allocation of resources and know the overall credit worthiness of the organization, अब हम पहुँच गये last case, सिर्फ दो questions पर दो ही questions बचे हैं, एक तो है zero based budgeting, उस पर tip पड़ी लिखनी है, tip पड़ी का मतलब होता आपको positive negative दोनों बताने होंगे, तो सीधा straightforward question है, हमारे syllabus का हिस्सा है, zero based budgeting, और in fact सबसे जदा पूच जाने वाला है, zero based budgeting, जो पहली बार पढ़ रहे हैं, उनको यससे बजा जेते होंगे, होता क्या है, माली जी किसी scheme के लिए पैसा आया, उसने कितना perform किया, नहीं किया, outcome क्या रहे, कितना percent पैसा उसमें से खर् budget बना हो, this is called zero based budgeting, यह इसके advantages or disadvantages यहां mentioned है, आप पढ़ सकते हैं, pause करके पढ़ सकते हैं, no issues at all, यह मुझे क्या है, हिंदी में थोड़ा सा translate करने में थोड़ा से समाझ से होगी, कि आप माफ कीजिए, लेकिन यह content सारा सारी books में available है, मैं तो सिर्फ आपको इवदाना चाहरे ह उत्तर लिखते कैसे हैं, अब यह इस paper का आखरी question है, जिसमें लिखा हुआ है कि operating cycle concept बता है, यह working capital का, working capital का मतलब होता है, कारेशील पूंजी, यानि किसी business को शुरुआत करने के लिए, जो आपके पास में business आपने बना लिया, building बना लिया, लोगों को काम बे रख लिया, रेकिल लोगों को हर रोज दी जाने वाली salary, और raw material के लिए जो काम बे आने वाला पैसा है, उसको हम बोलते है working capital, उसका एक operation cycle होता है, जैसे मान लीजिए, उनी कपडे बनाने वाली company है, तो वो क्या करेगी, पूरे साल तो समान बिकेगा नी न, तो यह उसके operational cycle अलग होग उसमें time अलग लगेगा, जबकि FMCG के product बनाने वाली company में समान आता रहेगा, समान बिकता रहेगा, नया माल भी आता रहेगा, बिकता रहेगा, almost throughout the year चलता रहता है, तो यह बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है कि आपका operational cycle है क्या, operation cycle कहते है किसको है, जब हम कहते है कि हमारे पास में cash है, उससे हमने raw material करिदा, फिर work in progress हुआ, फिर finished good बनाया, उसको हमने sale किया, और उससे हमारे पास में receivable है पैसा आया, पैसा आया, तो फिर से cash आ गया, तो इसको बोलते है, operational work cycle, operating cycle का of working capital, अब इसके बारे में एक थोरी सारी यहां लिखी हुई है, और इसके determinants क्या है, किस चीजों पर निर्भर करता है, क्यों कि हमने सिर्फ यह नी पूछा कि concept क्या है, concept तो आपने तीन लाइनों में बता दिया, पांच लाइनों का question है, यह पांच नमबर का question है, तो इसके लिए आपको इसके determinants की बताने चाहिए, किन-किन चीजों पर यह जो हो निर्भर करता है, तो यह मैंने 19 पॉइंट यह लिखे हैं, और इसी के साथ, paper 1 complete हो गया है, I am sure, आपको शायद समझ में आया होगा, कि model answer कैसा होता है, इसके answer कैसे हो सकते थे, आप अपनी, प्लीज इसको PDF को डाउनलोड कीजेगा, जो RPC की website पे वैलेबल है, और जर से reference भी ले सकते हैं, thank you so much, have a good day.